फ्रेंड्स, कैसे हो? आशा करते हैं अच्छे ही होंगे। और आज की अपनी नेक्स्ट क्लास ELECTROSTATICS-02, और पिछली क्लास की अगर बात करते हैं तो पिछली क्लास में हमने इंट्रोडक्शन ऑफ चार्ज किया था and properties of electric charge की थी। तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे कि मेथड टू प्रोड्यूसिंग चार्ज, वो मेथड जिससे आप चार्ज को प्रोड्यूस कर सकते हो, ठीक है ना। यानी कि हम पढ़ेंगे आज की क्लास में charging by induction, charging by induction, ठीक है ना, and charging by conduction. Clear है बात, ठीक है ना। और हम पढ़ेंगे तीसरे नंबर पे कुछ चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि distribution of charge, distribution of charge, electric charge को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, किस तरीके से चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा हमारे पास में, ठीक है ना। उसके ऊपर बेस्ड कुछ प्रॉब्लम्स देखेंगे, ठीक है ना। आज की क्लास में खाली यही होगा, charging by induction, charging by conduction, इसके ऊपर बेस्ड हम क्या हमारे पास में न्यूमेरिकल्स बन सकते हैं, क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, वो हम करने वाले हैं। क्लियर है बात, ठीक है ना। ठीक है, कर दे साहब, ओके। तो कॉपी पेन निकालिए और नोट्स बनाना स्टार्ट कर दीजिए बच्चों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जैसे कि हमने चार्ज के बारे में पढ़ा था, चार्ज की यूनिट कूलाम थी, स्केलर क्वांटिटी थी हमारे पास में, इनवेरिएंट है, सब कुछ हमने पढ़ लिया था, कंजर्व्ड है, क्वांटाइज्ड है। तो आज हम देख रहे हैं कि चार्ज, जैसे हमने कल बताया था, चार्जिंग को प्रोड्यूस करने के तीन मेथड आपके पास हो सकते हैं, by friction, by induction and by conduction, ठीक है ना। फ्रिक्शन से हमने आपको बताया था, कभी भी अगर आप दो, जब भी कभी भी आप दो इंसुलेटिंग बॉडीज को आपस में रब करते हो तो क्या प्रोड्यूस होती है? हीट। क्या प्रोड्यूस होती है? हीट प्रोड्यूस होती है। रियलिटी में वो हीट जो होती है हमारे पास में, इन दो बॉडीज के जो एटम्स के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो गेन कर लेते हैं, और वो गेन करने से वो इलेक्ट्रॉन्स बच्चों फ्री हो जाते हैं, फ्रीली टू मूव करते हैं, ठीक ना। जिसकी वजह से होता क्या है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर ट्रांसफर हो जाता है, एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर जंप कर जाता है। और जब जंप करता है एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। और मैंने यही तो ओरिजिन बताया था आपको, कॉन्सेप्ट बताया था इलेक्ट्रिक चार्ज का, ठीक है ना। क्योंकि मैंने बताया था अगर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए हैं तो एक बॉडी जहां से इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है, यहां पर इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी हो गई, get some positive charge, and जहां पर इलेक्ट्रॉन गए हैं कुछ नेगेटिव चार्ज क्रिएट होगा, वहां पर गेन किया इलेक्ट्रॉन का, एक्सेस हो गया इलेक्ट्रॉन को, तो वहां पर नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो गया। तो ये हमारे पास में होता है charging by friction, charging by friction, clear. अब पढ़ते हैं चार्जिंग बाय, जैसे कंडक्शन की बात करते हैं, चार्जिंग बाय कंडक्शन।
तो कंडक्शन मेथड होता है हमारे पास में, वो कैसे है, कैसे एक बॉडी को चार्ज किया जाता है वो हम देखने वाले हैं। बट अब हम जो यहाँ पर करने जा रहे हैं, जैसे कि वैसे ये कॉन्सेप्ट हमें पढ़ाना चाहिए जब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को जब पढ़ रहे होते हैं, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज में ही आता है हमारे पास में ये, फिर भी कोई खास बात नहीं, इसका डायरेक्ट आपको फॉर्मूला बता देंगे, इसका डेरिवेशन लास्ट में होगा, तो आप इजीली आप सवाल सोल्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं हम charging by, uh, conduction, charging by conduction की, ठीक है ना। किसी भी बॉडी को आप चार्ज करोगे कौन से मेथड से, बाय कंडक्शन। भाई चार्जिंग बाय कंडक्शन का मतलब क्या होता है उसको देखते हैं। इसमें क्या करते हैं रियलिटी में, कंडक्शन मतलब एक्चुअली में कांटेक्ट में लेके आएँगे दो बॉडी को, ठीक है ना। आप ऐसा सोच सकते हो एक्चुअल कांटेक्ट होगा हमारे पास में यहाँ पर किसी दो बॉडी के बीच में, ठीक है ना। मतलब इसमें क्या होगा, जब कभी भी आप, आप एक चार्ज्ड बॉडी को, किसी भी चार्ज्ड बॉडी को एक अनचार्ज बॉडी के साथ कांटेक्ट में लाते हो, कनेक्ट करते हो दो बॉडीज को आपस में, तो होता क्या कि electric charge from charged body to uncharged body transfer होता है। या फिर आप ऐसा सोच सकते हो कि हाई पोटेंशियल चार्ज, जो हाई पोटेंशियल बॉडी होगी हमारे पास में, जिसका पोटेंशियल हाई होगा, लो पोटेंशियल की तरफ चार्ज मूव करता है। Charge, positive charge always moves from high potential to low potential. But potential का कंसेप्ट में हम आपको बातें बताएँगे, फिलहाल आप याद रखोगे कि हमारे पास में क्या करते हैं कि कभी भी अगर दो बॉडी को आप कांटेक्ट में लाते हो, जैसे हमारे पास में दो बॉडी है, एक बॉडी ये है, एक बॉडी ये है, ये बॉडी तो आपके पास में पूरी की पूरी चार्ज्ड है और ये पूरी की पूरी बॉडी आपकी अनचार्ज्ड है, ठीक है ना। बोर्ड आपको दिखाई दे रहा है, एक बार देख लेते हैं, ठीक है ना। एक तो चार्ज्ड बॉडी है और दूसरी कैसी बॉडी है, अनचार्ज्ड बॉडी है। ओके, तब इन दोनों को आपस में कांटेक्ट में लाते हैं, जैसे कनेक्टिंग वायर से हम इसको जब कनेक्ट करते हैं, मान लो इसके पास चार्ज था हमारे पास में, ये बॉडी चार्ज थी, तो रियलिटी में क्या होता है कि चार्ज का फ्लो होता है, चार्ज फ्लो होने लग जाता है इसमें, ठीक है ना। यहाँ से यहाँ चार्ज फ्लो होने लग जाता है, charge body to uncharge, actually में कॉन्टैक्ट में लाते हैं दो बॉडी को, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है कि चार्ज बाय कंडक्शन में क्या होता है, when we connect a charge body to uncharged body, ठीक है ना। इसमें क्या करते हैं, when we connect a charged body, a charged body to uncharged body, ठीक है ना, then some charge flow फ्रॉम चार्ज्ड टू, यानी कि charged body to uncharged body, uncharged body, ठीक है ना, ठीक है ना। तो चार्ज बॉडी से अनचार्ज्ड बॉडी की तरफ बहता है। अब बात यह है कि कितना चार्ज बहता है, कितना अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लो होगा। तो चार्ज तब तक बहता है जब तक दोनों बॉडीज का पोटेंशियल सेम नहीं हो जाता, दोनों बॉडीज का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सेम नहीं हो जाता। क्लियर है? ये बात हमें ध्यान में रखनी है। कब तक फ्लो होगा? जब तक दोनों बॉडीज का चार्ज फ्लो होता रहेगा, जब तक दोनों बॉडी का क्या सेम नहीं हो जाता, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ठीक है ना। ये हमारे पास में होता है कि चार्जिंग बाय कंडक्शन। वैसे अगर हम बात करते हैं कूलॉम्ब्स लॉ के अंदर, तो यहाँ पर जो बॉडीज ली जाती है, जैसे एक अनचार्ज बॉडी ले ली, एक चार्ज्ड बॉडी ले ली, तो ये दोनों बॉडीज आइडेंटिकल ली जाती है बच्चों, मतलब सेम मटेरियल की बनी होती है और सेम साइज की होती है। अगर अलग अलग साइज भी हो तो भी हम इसको कर सकते हैं, तो कोई खास बात नहीं है। चलो देखते हैं किस तरीके से, ठीक है ना। मान लो हमारे पास में एक चार्ज बॉडी है और एक अनचार्ज बॉडी है, ठीक है ना। मैं आपको बताता हूँ, सुनो ध्यान से, आपको करना क्या है इसमें, ठीक है ना। जैसे कि मेरे पास में ये मैं पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ाऊँ आपको, पूरा फील दिलाएंगे आपको इसके पूरा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में। फिलहाल आप याद रख लो इस चीज़ को, ठीक है ना। आप ऐसा समझ सकते हो कि मेरे पास दो बॉडी है, मान लो, ठीक है। मान लो इसकी जो रेडियस है वो आर वन है और इसकी दो स्फेरिकल बॉडी मान लेता हूँ, इसकी रेडियस are to है, क्लियर। इसके पास कुछ चार्ज है, मान लो क्यू वन, इसके पास भी कुछ चार्ज है क्यू टू। दो बॉडी आप ऐसा मानो, दो बॉडी है, दो स्फेरिकल बॉडी है, एक की रेडियस आर वन है, एक की are to. दोनों आइडेंटिकल भी हो सकती है, मीन्स दोनों की रेडियस सेम भी हो सकती है, अलग भी है, हम अलग मान के काम कर लेते हैं, ठीक है ना। दोनों मान लो दो स्फेरिकल बॉडी अलग अलग है, सेम मेटल की बनी हुई है, ऐसा कुछ मान लेते हैं, ठीक है ना। तो होता क्या है, मान लेते हैं इस बॉडी के पास चार्ज है क्यू वन, मान लो टेन कुलाम है, फाइव कुलाम है, इसके पास भी कुछ चार्ज होगा, ठीक है ना। तो मैं आपसे ये बोल सकता हूँ कि यहाँ पर जो टोटल चार्ज है, जो इन दोनों बॉडीज के पास में जो टोटल चार्ज है वो है Q one plus Q two, ठीक है। अब क्या करते हैं, इनको आपस में कनेक्ट कर देते हैं, दोनों को आपस में कनेक्टिंग कर देते हैं बाई एक connecting wire, connect by a connecting wire, connect कर देते हैं इनको मतलब। तो मेरे पास में दो बॉडीज थी, इनको कनेक्ट कर दिया। इसकी रेडियस आर वन थी, इसकी रेडियस are to थी, इसके पास चार्ज क्यू वन था, इसके पास क्यू टू था, इसके पास चार्ज क्यू वन था, ठीक है ना, इसके पास चार्ज क्यू वन था और इसके पास चार्ज क्यू टू था। अब इन दोनों को एक कनेक्टिंग वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है। तो चार्ज पता है हमें फ्लो होगा, ठीक है ना, कहाँ से कहाँ, high potential body to low potential. या आप ऐसा बोल सकते हो, अभी तो आप आइडेंटिकल है तो मैं आपको बताता हूँ, दो बॉडी है जिनके पास चार्ज है, हो सकता है इसके पास चार्ज बिल्कुल ही ना हो, एक के पास चार्ज हो, तो चार्ज तो फ्लो होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा हमारे पास में। अभी आप ऐसा मान लो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है ना, हो सकता है इस बॉडी से इस बॉडी पर कुछ चार्ज गया हो, हो सकता है इससे यहाँ पर चार्ज का फ्लो हुआ हो। तो आफ्टर सम टाइम तो इन दोनों के पास में डिस्ट्रीब्यूशन जो होगा, चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा होगा, चार्ज फ्लो होगा, वो बंद हो जाएगा, क्योंकि उस टाइम पर दोनों बॉडी का पोटेंशियल सेम हो चुका होगा।
तो आप ऐसा मानो कि after distribution of charge finally इस बॉडी पर चार्ज अब Q1 नहीं होगा, कुछ चार्ज अलग हो जाएगा। तो कितना चार्ज हो जाएगा, consider as Q1 dash, इसके पास चार्ज Q2 dash. तो हमें रियलिटी में यही फाइंड आउट करनी है, हमें यही फाइंड आउट करनी है। तो आपको कुछ नहीं याद रखना, आपको जो Q1 dash की वैल्यू है और जो Q2 dash की वैल्यू वो याद रखो आप। सब में क्या करना है, जो इनिशियली नेट चार्ज था Q1 plus Q2 by दोनों की रेडियस का सम, क्लियर। इसमें भी दोनों के पास जो चार्ज था उनका सम बाय दोनों की रेडियस का सम, क्लियर बात है ऐसा। बट इसमें कर दो इनटू में मल्टीप्लाई में जो करोगे इसके वो कितना करोगे, Q1 dash charge. किस बॉडी के ऊपर चार्ज चाहिए आपको, इसके ऊपर, और इसकी रेडियस कितनी है आर वन, तो इनटू में क्या कर देते हैं आर वन, इंटू क्या कर देते हैं आर वन, और इसके मल्टीप्लाई में क्या कर देते हैं आर टू। तो आपके पास में जब कभी भी दो बॉडीज को आपस में, एक चार्ज बॉडी को अनचार्ज से या एक हाई जो मतलब ज़्यादा चार्ज वाली बॉडी को एक कम चार्ज वाली बॉडी से जोड़ते हैं तो आपस में चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है ना। तो सम टाइम के बाद में जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा वो कितना होगा हमारे पास में, कितना होगा, तो इन दोनों फॉर्मूले से आप कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर है बात है? ओके, तो एक सवाल कर लेते हैं बच्चों, एक सवाल कर लेते हैं हमारे पास में। क्लियर है बात? ठीक, चलो देखते हैं। अब नोट कर लिया, ये, ये आपको ट्रिक नोट कर लेनी है, ठीक है। देखिए बच्चों क्वेश्चन कैसे, हम तो आइडेंटिकल बॉल भी ले लेंगे, ठीक है ना। मान लो इसी में लेट, हम इसी में बता देते हैं आपको यहां पर, let R one is equal to R two is equal to R, मतलब दो बॉडी है, इसकी रेडियस भी आर, इसकी भी रेडियस are, इसके पास चार्ज क्यू वन था, इसके पास चार्ज क्यू टू था। अब दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया, रेडियस वही है, आर है, आर है, कनेक्ट कर दिया, एक वायर से कनेक्ट कर दिया। तो इसके पास चार्ज कितना होगा क्यू वन डैश, और इसके पास चार्ज कितना होगा क्यू टू डैश। तो क्यू वन डैश की वैल्यू जो होगी हमारे पास में वो हो जाएगी, फॉर्मूले पुट कर देते हैं, Q one plus Q two, यानी Q one plus Q two by R one plus R two, यानी कि आर प्लस आर मतलब two R into R one, R one की वैल्यू भी आर है, आर से आर कैंसिल, यानी कि value I Q one plus Q two by two. इस तरीके से आप क्यू टू भी निकाल सकते हो, क्यू टू डैश की वैल्यू बताइए, इस फॉर्मूले पुट कर देते हैं, Q one plus Q two by दोनों की रेडियस का sum R plus R two R into में are to मतलब इसकी रेडियस आर, कैंसिल आउट हो गई, फिर से वैल्यू कितनी आई Q one plus Q two by two. मतलब ये तो बिल्कुल आसान हुआ, अगर दो बॉडी आपस में आइडेंटिकल हैं, सेम साइज की हैं, तो चार्ज जो आपको होगा हमारे पास में डिस्ट्रीब्यूट, वो पहली बॉडी पे कितना आएगा, यानी कि दोनों का क्या कर लीजिए सम, क्या कर लो सम कर लो, उसका हाफ कर दो, उतना उसके पास होगा इतना इसके पास। मान लो इसके पास चार था, हमारे पास मान लेते हैं फोर कूलम, इसके पास था सिक्स कूलम, तो सम कर दो, फोर और सिक्स कितना हो गया टेन, डिवाइड कर दो टू से फाइव कूलम, तो आफ्टर डिस्ट्रीब्यूशन फाइव कूलम इस पे फाइव कूलम इस पे, इस तरीके से आ जाएगा। क्लियर है बात है? क्लियर है ना? ओके, तो आप समझते हैं, मान लो अलग अलग शेप की बॉडी हो तब कैसे सवाल करोगे, ठीक है, देखते हैं।
देखो, देखिए बच्चे, जैसे मैं कहता हूं मेरे पास में एक एग्जांपल ऐसा ले लेते हैं हम, मान लेते हैं एक बॉडी है मेरे पास में, इसका रेडियस are है, एक बॉडी है इसकी रेडियस हमारे पास में थ्री आर है, इसके पास मान लो क्यू चार्ज था हमारे पास में, इसके पास क्यू चार्ज था, इसके पास मान लेता हूं मैं, मान लेता हूं कितना चार्ज मान लेता हूं सिक्स क्यू चार्ज मान लेते हैं, इसके पास क्यू, इसके पास सिक्स क्यू मान लेते हैं, कुछ ऐसा मान लेते हैं। क्लियर है बात? ठीक है, ओके। तो मैं कहता हूं हमारे पास में ओके, तो आप ऐसा ही मान सकते हो, इसके पास मान लो फोर क्यू चार्ज है, ठीक है ना, इसके पास सिक्स क्यू है, आर है आर, इन दोनों बॉडीज को आपस में कनेक्ट कर दिया, इसको और इसको, इसकी रेडियस are थी, इसकी रेडियस हमारे पास में थ्री आर है, कनेक्ट कर दिया। तो आफ्टर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज इसके पास चार्ज कितना आएगा, क्यू वन डैश, इसके पास क्यू टू डैश आएगा, ठीक है ना। और इन्हीं की वैल्यू आपको चाहिए कितनी होगी, कितना चार्ज आ जाएगा वो निकालिए, बिल्कुल आसान। तो इसके पास चार्ज कितना आएगा, तो Q one dash is equal to, formula बिल्कुल आसान बताया था, Q one plus Q two by R one plus R two into Q one dash, मतलब पहले स्पेयर पे जो आपको चाहिए चार्ज उसकी रेडियस आर वन। तो क्यू वन डैश की वैल्यू तो बिल्कुल आसान आ गई, Q one plus Q two मतलब four Q plus six Q by R one plus R two, R plus three R, R plus three R, four R into में इसकी रेडियस, इसकी रेडियस कितनी बच्चों, आर कितनी है, आर। तो आर से आर तो गया, ये बच्चा हमारे पास में ten Q by four means five by two Q, मतलब आप समझ सकते हो two point five Q, two point five Q. तो इस बॉडी के पास जो चार्ज आएगा वो टू पॉइंट फाइव क्यू आएगा, टू पॉइंट फाइव क्यू। इसके पास चार्ज आ जाएगा टू पॉइंट फाइव क्यू। पहले कितना था फोर क्यू, मतलब अभी कितना हो गया, ये हो गया, तो चार्ज मतलब इधर फ्लो हुआ, चार्ज इतना फ्लो हुआ, कितना अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लो हुआ निकाल सकते हैं हम। पहले कितना था फोर क्यू, अब कितना ट्रांसफर होगा इधर, कितना ट्रांसफर हो गया फाइव बाई टू क्यू। तो सोल्व कर लो इसको, एट में से फाइव का कितना बच गया, यानी कि three by two Q charge का फ्लो हुआ from this body to this body. तो यहां पर चार्ज कितना आ जाएगा, क्यू टू डैश की वैल्यू कैसे निकालोगे, बिल्कुल आसान, क्यू टू डैश की value Q one plus Q two, फिर से मतलब four Q plus six Q by R one plus R two, R one plus R two into R two, R two value की बार कितनी है थ्री आर. देखिए ये आया हमारे पास में ten Q by four R into three R. तो आप देख रहे हो आर से आर तो कैंसिल हो गया, ये फाइव पे कैंसिल हो गया, टू पे, तो ये आ गया फिफ्टीन बाई टू, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव क्यू चार्ज आ जाएगा, क्योंकि पहले सिक्स क्यू था, अब वन पॉइंट फाइव और आया इसमें तो सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो आप मतलब किसी भी अनचार्ज्ड बॉडी को एक चार्ज्ड बॉडी से कनेक्ट करते हो तो कितना अमाउंट ऑफ चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा, कितना अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लो होगा एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर, तो ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं, बिल्कुल इजी क्वेश्चन, ठीक है ना। चलो एक सवाल और ले लेते हैं बच्चों, इसको नोट जरूर कर लें, नोट जरूर कर लें, इसको कर दे साहब, ठीक है, ओके। आगे की तरफ बढ़ते हैं।
ये हमारे पास में अगर कोई भी चार्ज बॉडी को एक अनचार्ज बॉडी के साथ में लेके आएंगे तो आफ्टर मतलब बोल सकते हैं आप डिस्ट्रीब्यूशन होगा चार्ज का, तो चार्ज कितना होगा किस बॉडी पर हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि एक सवाल ले लेते हैं, मेरे पास में एक बॉडी है, मान लो मेरे पास एक बॉडी है, मैं बोला कि इसकी रेडियस जो है वो मान लेते हैं हम थ्री सेंटीमीटर मान लेते हैं, और इसके पास चार्ज जो क्यू वन था हमारे पास में वो भी मान लेते हैं हमारे पास में, अ, जैसे नाइन कूलम चार्ज मान लेते हैं या नाइन माइक्रो कूलम चार्ज हम ले लेते हैं, क्लियर है। और एक बॉडी और है मेरे पास में, इसकी जो रेडियस है वो नाइन सेंटीमीटर मान लेता हूँ, चार्ज इसका क्यू टू बराबर ट्वेंटी सेवन माइक्रो कूलम मान लेता हूँ। तो after distribution of charge, distribute तो होगा चार्ज, इसको कनेक्ट करेंगे तो, ठीक है ना। मेरे को पता है इस बॉडी को और इस बॉडी को, जिसके पास चार्ज था क्यू वन, इसके पास चार्ज था क्यू टू, जब इनको एक कनेक्टिंग वायर से जोड़ देंगे तो चार्ज का फ्लो होगा, ठीक है ना। कहाँ से कहाँ फ्लो होगा अभी देख लेंगे, ठीक है ना। तो इसके पास चार्ज कितना आएगा, मान लेता हूँ क्यू वन डैश, बताइए कितना है, इसके पास चार्ज कितना हो रह जाएगा क्यू टू डैश, वो निकालिए। तो बिल्कुल आसान, तो आपको बताया मैंने अभी अभी कि क्यू वन डैश की वैल्यू निकालेंगे पहले पे, तो मेरे को पता है पहले दोनों चार्ज का सम बाय दोनों की रेडियस का सम इनटू किसके ऊपर चार्ज निकाले इस बॉडी पे, तो इसकी रेडियस। तो Q one dash is equal to Q one plus Q two, nine plus twenty seven, nine plus twenty seven कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, कितना हो जाएगा thirty six, thirty six micro coulomb by R one plus R two, मतलब three plus nine twelve centimetre, twelve centimetre into R one, R one की वैल्यू कितनी है इसकी थ्री सेंटीमीटर, थ्री सेंटीमीटर। देख रहे हैं आप सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल हो रहा है, बारह से ये थ्री पे कैंसिल हो रहा है, तो क्यू वन डैश की वैल्यू कितनी आई हमारे पास में three into three that is nine microcoulomb, nine microcoulomb. तो इसके पास जो चार्ज आएगा बच्चों वो आएगा नाइन माइक्रोकूलम। पहले कितना था नाइन, अब भी कितना है नाइन, मतलब नो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि दोनों बॉडीज का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सेम है बच्चों। तो इसका मतलब क्यू टू डैश इसके पास भी चार्ज कितना रहेगा हमारे पास भी, क्यू टू डैश की वैल्यू भी कितनी रहेगी ट्वेंटी सेवन माइक्रोकूलम। कोई चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन ही नहीं हुआ। हाँ अगर इसका उल्टा ले लेते हैं, देखो सवाल, अगर आप यहां पर ऐसा ले लेते हो कि इसके पास ट्वेंटी सेवन माइक्रोकूलम है और इसके पास जो चार्ज है वो नाइन माइक्रोकूलम है, ऐसा होता तो कितना चार्ज आता देखते हैं। Q one plus Q two same value by R one plus R two same है, ठीक है ना, R one plus R two ठीक है, सम ठीक है, इंटू आर वन कितना थ्री है, तो इसके पास चार्ज आ गया नाइन माइक्रोकूलम, मतलब इसके पास चार्ज अब हो गया नाइन माइक्रोकूलम। और उसके पास क्यू टू डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी वो निकाल लेते हैं। तो क्यू टू डैश की वैल्यू कैसे निकालेंगे, Q two dash is equal to Q one plus Q two, मतलब ट्वेंटी सेवन प्लस नाइन कितना आ जाएगा thirty six microcoulomb by R one plus R two, three plus nine twelve centimetre into इसका चार्ज निकाल रहे हो फाइनल, तो इसकी रेडियस कितनी है नाइन सेंटीमीटर, सेंटीमीटर सेंटीमीटर गायब हो गया तो ये थ्री पे कैंसिल हो गया, तो ये आ गया हमारे पास में ट्वेंटी सेवन माइक्रोकूलम।
तो इसके पास आ जाएगा 27 माइक्रोकूलम। मतलब चार्ज तो आपस में क्या हो गया, एक्सचेंज हो गया बच्चों, चार्ज आपस में क्या हो गया, एक्सचेंज। ये कुछ भी हो सकता है। पहले यहाँ पर 27 था, अब ये 9 बचा है, यानी कि चार्ज का फ्लो इधर हुआ है, कितना अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लो हुआ है तो हम सोल्व कर सकते हैं। 27 था, अब 9 बच गया हमारे पास में, ठीक है ना। कितना बच गया, 18 कूलम, 18 माइक्रो कूलम चार्ज का फ्लो हुआ है from A body to B body, from A body to B body. Clear है बात, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है ना। कर सकते हो। अगर अलग-अलग साइज की बॉडी भी है तो भी हम बाई फॉर्मूला लगा के आप डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हो चार्ज का, ठीक है ना, कितना होगा। करिए साफ कर दें, कर दें साफ, ठीक है। ये है चार्जिंग बाय कंडक्शन। बट एक चीज और है हमारे पास में, जब चार्ज फ्लो होता है हमारे पास में इस वायर के जरिए, इस वायर का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस तो होगा, तो ये जो आपका चार्ज फ्लो होता है यहाँ पर कुछ एनर्जी का लॉस होता है बच्चों, क्योंकि रेजिस्टेंस होता है तो हीट की फॉर्म में यहाँ पर अपनी जो एनर्जी है वो रिलीज हो जाती है, हीट की फॉर्म में एनर्जी रिलीज होती है। तो यहाँ पर लॉस होता है एनर्जी का, बट कितना लॉस होगा ये आपको हम पढ़ाएंगे कैपेसिटर में, ठीक है ना, कितना लॉस होगा, ठीक है। फिलहाल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज हमें देखना है। अब अगर कोई बिल्कुल सिंपल सा सवाल पूछ ले आपसे, बिल्कुल सिंपल सा सवाल कैसे पूछ लेगा सर, देखो पूछ लगता है ऐसे, देख मैं कहता हूँ मेरे पास में एक दो आइडेंटिकल बॉल है, मेरे पास में दो आइडेंटिकल बॉल, मैं बोला कि इसके पास 5 माइक्रोकूलम चार्ज, कुछ भी सेम रेडियस की बॉडी है और इसके ये अनचार्ज है बिल्कुल, इसके पास कोई चार्ज नहीं था। अगर इन दोनों को कनेक्ट कर दिया जाए, इन दोनों को एक कनेक्टिंग वायर से जोड़ दिया जाए, तो इसके पास चार्ज कितना आएगा? तो आइडेंटिकल है तो मैं बिल्कुल सेम बता चुका हूँ आपको, दोनों का सम करो 5 प्लस 0 5 और उसका हाफ कर दो, कितना आएगा 2.5 माइक्रोकूलम इस पे आ जाएगा और 2.5 माइक्रोकूलम चार्ज इस पे आ जाएगा। ये हमें पता होना चाहिए। बोलो क्लियर है, कर दोगे? बिल्कुल बेसिक बात, इसमें कोई स्ट्रॉन्ग वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो अगला मेथड आपके पास में है जो चार्ज को प्रोड्यूस करने का, वो है by induction, charging by induction. देखिए आप चार्जिंग बाय इंडक्शन किस तरीके से किसी भी, अ, अनचार्ज बॉडी को चार्ज कर पाते हो, ठीक है ना, चार्जिंग बाय इंडक्शन। इसमें क्या करते हैं हमारे पास में, देखिए ध्यान से, चार्जिंग बाय इंडक्शन, ठीक है ना, बहुत ही अच्छा मेथड हमारे पास में। इसमें दो बॉडी, एक बॉडी के पास चार्ज लेके आएंगे but without any contact, without any contact, कोई कॉन्टैक्ट नहीं होगा दो बॉडी के बीच में, क्लियर। इसमें क्या करते हैं देखो, स्टेप वाइज समझते हैं। पहला स्टेप इसमें क्या करते हैं, हमने एक ये एक स्फीयर ले लिया, मान लो किसी भी शेप, किसी का कंडक्टर का मान लेते हैं, एक कंडक्टिंग स्फीयर हमने लिया और इसको एक इंसुलेटिंग स्टैंड पर रख देते हैं, एक इंसुलेटिंग स्टैंड पर रख दिया, ठीक है ना, इंसुलेटिंग, ठीक है ना, इंसुलेटिंग स्टैंड पर हमने इसको रख दिया। कंडक्टिंग था, मेटल का बना हुआ था, स्फीयर था हमारे पास में, इस तरीके से रख दिया। क्लियर है बात, क्लियर है, ओके। उसके बाद क्या करते हैं हम यहां पर देखिए ध्यान से, दूसरे स्टेप में हमने ऐसा किया कि जो आपका ये कंडक्टिंग स्फीयर है, ये इंसुलेटिंग स्टैंड था, इसके पास एक रोड को लेके जाते हैं, चार्ज्ड रोड कैसी है ये, एक पॉजिटिवली मान लो चार्ज्ड रोड को लेके चले गए आप, ठीक है ना। हमें पता है ये मेटल है, कंडक्टर है, और एक रूम टेम्परेचर पे इसके पास बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। मतलब इनके जो मेटल होते हैं उनके एटम्स के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन वो फ्री होते हैं, फ्रीली मूव कर रहे हैं, इसके अंदर रैंडमली मूव कर रहे हैं, ठीक है ना। मैं आपको बताता हूं इसके अंदर बहुत सारे क्या हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। आपको ये भी पता होना चाहिए इसके अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये रैंडमली मूव कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं, रैंडमली मूव कर रहे हैं with the speed of approximately is equal to ten to power five meter per second. ये कोई कम स्पीड नहीं होती है, ten to power five metre approximately, मतलब ऑर्डर बताया टेन टू पावर फाइव से टेन टू पावर सिक्स भी हो सकता है। इतनी तेज रफ्तार से रैंडमली मूव करते हैं, इस तरीके से वाइब्रेट कर रहे हैं, बहुत तेज रफ्तार इस तरीके से मूव कर रहे हैं, ठीक है ना। Distance but net displacement zero होता है, मतलब एक सेकंड में ten to power five distance travel कर लेता है। क्लियर है ना, रैंडमली मूव करता है। क्लियर बात, ठीक। तो इतनी तेज रफ्तार हमारे पास में, रैंडमली मूव कर रहे हैं, फ्रीली चार्ज्ड पार्टिकल्स हैं यहाँ पर, फ्री इलेक्ट्रॉन्स इनको बोल सकते हैं। जब इसके पास एक पॉजिटिवली चार्ज रोड लेके आए आप, तो हमें पता है एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी एक नेगेटिव चार्ज को तो अट्रैक्ट करेगी। क्या करेगी, अट्रैक्ट करेगी। तो ये जितने भी हमारे पास में यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स थे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे, तो एक दूसरे को रीअरेंज कर लेंगे, अपने आप को ये रीअरेंज कर लेंगे इस सरफेस पर। क्यों? क्योंकि पॉजिटिवली चार्ज बॉडी ने सब इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करना चाहा, उसके बाद तो जा नहीं सकती है, ठीक है ना, अब कंडक्टिंग बॉडी है, ठीक है ना, उससे आगे तो जा नहीं सकते हैं, चार्ज बॉडी के अंदर चार्ज पार्टिकल मूव कर सकते हैं, बट यहाँ पर आ जाएंगे, इस सरफेस पर आ जाएंगे। इस सरफेस पर एक इलेक्ट्रॉन्स इकट्ठे हो गए, मतलब एक नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है यहाँ पर। बट इस बॉडी पर नेट चार्ज कितना था, इस बॉडी पर नेट चार्ज फिलहाल जीरो था। अब यहाँ पर एक नेट चार्ज आ गया है, मतलब इस सरफेस पर नेट चार्ज आ गया नेगेटिव, ठीक है। मान लो इस, इस सरफेस पर जो चार्ज आया, मान लेता हूँ क्यू डैश, कितना आया, क्यू डैश, और इस रोड के पास चार्ज था मान लो क्यू, तो इस सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज आना है, क्यों आना है, ठीक है ना, इधर नेगेटिव आया इधर पॉजिटिव आएगा, सिंपल सी बात। चार्ज हमेशा कंजर्व होता है, charge can neither be created nor be nor be destroyed, इसको सिर्फ रीअरेंज किया जा सकता है। नेट चार्ज जीरो होना चाहिए, जितना नेगेटिव चार्ज यहां पर है उतना ही पॉजिटिव चार्ज यहां पर आएगा। तो ये हमने किया, दूसरा स्टेप में ये हुआ, ठीक है ना। तो थर्ड स्टेप में क्या करते हैं हम कि हमारे पास में ये जो ये हमारे पास में रोड थी, positively charge rod, Q charge था, इसके पास इधर नेगेटिव चार्ज आ गया और इसके पास पॉजिटिव चार्ज आ गया। जब इस फर्दर सरफेस को हम अर्थ से कनेक्ट कर देते हैं, किससे? अर्थ से। अर्थ का जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है वो जीरो होता है, पोटेंशियल जीरो होता है। तो रियलिटी में क्या होगा, हमारे अर्थ से आपको पता होना चाहिए कि पॉजिटिव चार्ज है वो हमेशा बहता है हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ, और इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज फ्लो होता है हमेशा लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ। तो इसके अंदर क्या होता है कि अर्थ से अर्थिंग कर दी हमने इसकी, क्या कर दी? अर्थिंग। अब जब आपने अर्थिंग की तो इसके जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ मूव करेंगे। तो अपने जो इलेक्ट्रॉन है, अपने जो इलेक्ट्रॉन है वो इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, इस डायरेक्शन में मूव करेंगे और इस पॉजिटिवली चार्ज को क्या करेंगे? न्यूट्रलाइज। क्या करेंगे? न्यूट्रलाइज। और हमेशा बोल देते हैं कि आपका पॉजिटिव चार्ज कहाँ जा रहा है? अर्थ के अंदर। कहाँ जा रहा है? अर्थ के अंदर। रियलिटी में वो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन ही इसको न्यूट्रल करने के लिए आते हैं, ठीक है ना। और पूरा पॉजिटिव चार्ज बोलते हैं हम कहाँ गया? अर्थ के अंदर। कहाँ गया? अर्थिंग कर दी हमने, पूरा पॉजिटिव चार्ज गया, पूरा पॉजिटिव चार्ज कहाँ गया? अर्थ के अंदर। कहाँ गया? अर्थ के अंदर। तो ये प्रोसेस हमारे पास में कराई जाती है। क्लियर है बात? ओके, क्लियर है। अब क्या करते हैं, एक साथ अर्थ और हमारी रोड जो है, यहां पर चार्ज मैंने माना था कितना आया, मान लो Q Q one, sorry Q dash, कितना आया? Q dash. उसके बाद वाला स्टेप हम क्या करते हैं, नंबर चार पे, नंबर चार पे क्या करते हैं कि हमारा जो स्फीयर था, हम हमारी जो रोड है पॉजिटिवली चार्ज रोड है, एंड जो आपने अर्थिंग की हुई थी, अर्थिंग की थी उसको कर देते हैं रिमूव। क्या कर देते हैं? रिमूव। रिमूव कर देंगे तो इसके पास जो ये नेगेटिव चार्ज था इस सरफेस पर, अर्थिंग भी गई, पॉजिटिव चार्ज रोड भी गया। अब इस मतलब इलेक्ट्रॉन्स किसी के द्वारा अट्रैक्टेड नहीं है, ठीक है ना। तो ये पूरा जो नेगेटिव चार्ज है अब इसको कोई अट्रैक्ट करने वाला नहीं है, तो नेगेटिव नेगेटिव के बीच में तो रिपल्सन फोर्स होगा, जिसकी वजह से ये separates on the surface of metallic body, repulsion की वजह से फैल जाएगा। क्लियर है बात? तो पूरे सरफेस पर, तो मैं बोलूंगा ये पूरा जो चार्ज था हमारे पास क्यू डैश, ये पूरे मेटालिक सरफेस पर फैल जाएगा इस तरीके। क्लियर है ना बात? क्लियर है? तो फाइनली हमने एक चार्ज प्रोड्यूस कर लिया है, फाइनली हमने एक चार्ज प्रोड्यूस कर लिया है। और इस तरीके से चार्ज को प्रोड्यूस करने के मेथड को बोलते हैं charging by induction. Charging by induction बोलते हैं इसको, चार्जिंग बाय इंडक्शन। क्लियर है मेरी बात? ठीक है ना। और ये क्यू वन डैश की वैल्यू कितनी होगी ये हमें समझना भी, क्यू वन डैश की वैल्यू कितनी होगी ये हमें समझना बच्चों। क्लियर है ना? ओके, तो क्यू वन डैश की वैल्यू जो होगी हमारे पास में, नोट कर लो इसको, नोट कर लिया, साफ कर दे, ठीक है, ठीक है ना। आपको इसके ELECTROSTATICS के नोट्स जो हैं आपके पास में, पूरी ELECTROSTATICS के नोट्स मैं डाल दूंगा हमारे, अ, टेलीग्राम चैनल पर हम डाल देंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है ना। अब मैंने आपको बताया कि आपने क्या किया था कि एक चार्ज्ड बॉडी को किसके पास लेके आए थे, एक अनचार्ज्ड बॉडी के, और कंडक्टिंग था, तो इसके पास मैंने बोला कि चार्ज प्रोड्यूस होगा क्यू डैश, अगर इसके पास क्यू है तो इस क्यू डैश की वैल्यू होती है प्यारे बच्चों माइनस, माइनस क्यों, ये पॉजिटिव तो यहां पर नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस होगा अपोजिट का, minus of Q into one minus one by K. What is K? K हमारे पास में एक डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, के हमारे पास में एक डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। अब ये डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट हर एक मटेरियल का होता है, यह हमें पता होना चाहिए। ये आपको कूलॉम्ब्स लॉ में पढ़ाया जाएगा कि डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट है क्या, और ये एक नंबर होता है हमारे पास में हर एक, this is the different for different material. अब है क्या ये मैं आपको पढ़-, पढ़ाऊंगा। This value is different for different for different material, ये बात आपको बतानी चाहिए। अलग अलग सब्सटेंस के लिए अलग अलग होता है। जैसे के की वैल्यू हम वाटर के लिए हम कितना ले लेते हैं, 81 ले लेते हैं। जैसे के की वैल्यू हम बात करते हैं किसके लिए, कंडक्टिंग बॉडी के लिए, मेटल के लिए, कंडक्टर के लिए इसकी वैल्यू इनफाइनाइट ले लेते हैं। प्योर इंसुलेटर के लिए इसकी वैल्यू 1 ले लेते हैं, बट डिफरेंट टाइप के इंसुलेटर, अलग-अलग इंसुलेटर्स के लिए के की वैल्यू अलग-अलग मानी जाती है। तो हमारे पास में मैं बोल सकता हूं कि अलग-अलग सब्सटेंस के अलग-अलग मटेरियल के डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट अलग-अलग होता है। और ये होता क्या है डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ये हम आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाएंगे जब आपको कूलॉम्ब्स लॉ पढ़ा रहे होंगे। बट अभी अभी याद रख लो, ये एक कांस्टेंट वैल्यू होती है। क्या होती है? कांस्टेंट वैल्यू, ठीक है ना। जैसे मैं आपको बताता हूं एक क्वेश्चन, मैंने क्वेश्चन ये किया आपसे कि मान लो हमारे पास में ये एक स्फीयर है, ये एक स्फीयर है और इसके पास एक स्फीयर और है दूसरा, और इस स्फीयर पे पॉजिटिव चार्ज है, कितना है हमारे पास में। मैंने कहा कि इसके पास चार्ज मान लेता हूं मैं, हम्म, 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 मान लेता हूं, कुछ भी मान लेता हूं, 10 माइक्रोकूलम मान लेता हूं। ये एक बॉडी है और इसका डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट मान लेते हैं 5 है, कितना है, 5 है। तो इसके इसको पास लेके आया तो इंडक्शन की वजह से इस बॉडी के इस सरफेस पर कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। क्यू डैश कितना आएगा वो निकालना, तो Q dash is equal to आएगा minus of Q into one minus one by K. तो Q dash is equal to minus का क्यू, क्यू कितना अपने पास में 10 microcoulomb into one minus one by K, K dielectric constant value दे रखी है 5।
सोल्व करोगे तो माइनस का ten microcoulomb into five minus one, ये आ गया फोर बाई फाइव। सोल्व करोगे टू पे कैंसिल, यानी कि माइनस का एट माइक्रोकूलम, यानी कि यहां पर माइनस का एट माइक्रोकूलम चार्ज प्रोड्यूस हो जाएगा बाय इंडक्शन। माइनस का एट माइक्रोकूलम चार्ज जनरेट होगा बाय इंडक्शन, बाय इंडक्शन। बात क्लियर है? क्लियर है? नोट कर लें, ठीक है ना, कर लो नोट, जल्दी से नोट करें और आगे की तरफ पढ़ते हैं बच्चों। क्लियर है बात? ठीक है, आगे चलते हैं। कर दे साहब, ठीक है, ओके। आप देखें और देखिए, अगर मैं आपसे ये कहूं कि मेरे पास मान लो, ऐसा मान लेते हैं कि मेरे पास में ये एक कंडक्टिंग बॉडी है मान लो, और इसके पास चार्ज है Q, और Q की वैल्यू है टेन माइक्रोकूलम, और यहाँ पर एक ऐसी ही बॉडी लेके गया मैं, और ये है कंडक्टर, ये क्या है एक कंडक्टर है, इसके पास चार्ज Q डैश की वैल्यू कितनी आएगी? सरफेस पर मेरे को पता है पॉजिटिव चार्ज है तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव, कितना आएगा? तो मैं बोलूँगा Q डैश की वैल्यू होगी, उसका वैल्यू का फॉर्मूला है माइनस का Q into one minus one by K, means Q dash की वैल्यू आई हमारे पास में माइनस ऑफ Q, Q की वैल्यू दे रखी है ten micro coulomb into one minus one by K, K की वैल्यू होती है इन्फिनिटी, किसके लिए, कंडक्टर के लिए, वन बाई इन्फिनिटी जीरो होता है, तो Q डैश की वैल्यू आई माइनस टेन माइक्रोकूलम। कहने का मतलब ये हुआ, अगर कोई कंडक्टिंग बॉडी आप लेके आते हो किसी चार्ज बॉडी के पास में, तो इंडक्शन की वजह से इक्वल चार्ज प्रोड्यूस होता है, बट अपोजिट नेचर का, पॉजिटिव है तो नेगेटिव, पॉजिटिव है तो नेगेटिव, और नेगेटिव है तो पॉजिटिव, नेगेटिव है तो पॉजिटिव। इस तरीके से मैंने देखो इंडक्शन मेथड से कोई नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस कर सकते हैं, पॉजिटिव चार्ज बॉडी ले जाओ, नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस हो जाएगा। क्लियर? जिस तरीके से मैं आपको बताता हूँ, सुनो ध्यान से, क्लियर है बात? ठीक है, ओके। जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिया आपके लिए, ठीक है ना, क्वेश्चन कैसा देखिए ध्यान से, मैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज देखना चाहता हूँ कितना होगा, ठीक है। मैं आपसे ऐसा बोलूँ कि मेरे पास में ये देखिए एक थिन मेटालिक सीट है, ये थिन मेटालिक सीट्स है हमारे पास में, ऐसे ले लेता हूँ, कुछ मेटालिक सीट ले लेते हैं थिन, आप समझ रहे हो कैसे, ठीक है ना, इस तरीके की मैं बताता हूँ, ऐसा ले लेते हैं, ऐसी थिन मेटालिक सीट ले लेते हैं, जैसे ये मान लो मेटल की सीट है अपने पास में, क्लियर, ऐसी मेटालिक सीट, एक सीट ये है, एक सीट ये है, एक सीट ये और एक सीट, कुछ इस तरीके से सीट हमने ली हुई। तो इस पूरी सीट को अगर चार्ज दूंगा तो पूरी इस सरफेस पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा और इस सरफेस पर भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा, पूरे सरफेस पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा। यहाँ पर मैंने क्या किया देखिए, मैंने इसको चार्ज दिया, मान लो मैंने इसको फोर क्यू चार्ज दे दिया, मान लो मैंने इसको क्यू चार्ज दे दिया, और मान लो मैंने इसको माइनस का थ्री या माइनस क्यू चार्ज दे दिया, इस तरीके से चार्ज दे दिया। इस प्लेट के पास चार्ज है, ठीक, इसके पास कोई चार्ज नहीं था, इसके पास चार्ज है, इसके पास चार्ज है। ये पहले बहुत दूर दूर थे, इन्फिनिटी पे थे, चार्ज ऐसे दिया, फिर इनको पास पास लेके आए। जब इनको पास पास लेके आए तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो गया, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूट होना डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट हो गया। बच्चों किस तरीके से चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हुआ वो देख लेते हैं। हमें क्या करना है कि यहाँ पर सरफेस कितने हैं, सरफेस है यहाँ पर देखिए, एक सरफेस ये रहा one two three four five six seven eight, एक सीट के दो सरफेस हो गए ना, ठीक है ना, लेफ्ट वाला एक राइट वाला। तो लेफ्ट पे कितना चार्ज आएगा, राइट पे कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा, वो हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है ना। आठ सरफेस, तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूं कि जो आउटर सरफेस है, ये वाला सरफेस इसका और इसका ये वाला, यानी कि जो सरफेस वन और एट की बात की जाए उस पर चार्ज कितना आएगा, बिल्कुल डायरेक्ट मेथड आपको बताते हैं। जितना भी चार्ज आपने दिया, जितना भी अमाउंट चार्ज है, जितने भी प्लेट्स हैं हमारे पास में, उनको सम कर लीजिए। Four Q plus Q, five Q minus Q, यानी कि टोटल चार्ज आया फोर क्यू, उसका हाफ कर दीजिए, कितना आया फोर क्यू बाई क्यू कितना, टू, कितना आया टू क्यू। तो मतलब इस सरफेस पर चार्ज आएगा टू क्यू और इस पर चार्ज आएगा टू क्यू। ये बात समझ में आई। बट ये एक सीट थी, इस सीट के इस सरफेस पर टू क्यू चार्ज आ गया, तो इस सरफेस पर भी प्लस का टू क्यू आया। क्यों आया मैं आपको बताता हूं। इसका किसी के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, किसी के साथ नहीं जुड़ी हुई है, और चार्ज हमेशा कंजर्व्ड होता है। इसके पास टोटल चार्ज पहले फोर क्यू था तो अभी फोर क्यू रहना चाहिए। इस सरफेस पर टू क्यू आया तो इस सरफेस पर भी टू क्यू आएगा, two Q. But by the method of induction या ड्यू टू इंडक्शन इसके पास टू क्यू चार्ज है, तो इसके सरफेस के इस सरफेस टू क्यू चार्ज है, तो इस प्लेट के इस सरफेस पर इंडक्शन की वजह से मेटल की बनी हुई है तो माइनस का टू क्यू चार्ज आएगा, इक्वल चार्ज आएगा। कैसा? इक्वल और अपोजिट चार्ज। बट यहां पर सोच सकते हैं आप माइनस टू क्यू चार्ज है तो दूसरे सरफेस पर कितना चार्ज आएगा ये हम निकाल सकते हैं, क्योंकि इन दोनों का सम जीरो होना चाहिए, क्योंकि पहले चार्ज कितना था जीरो, अब भी जीरो ही रहना चाहिए। सिर्फ चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा ना, तो चार्ज हमको क्रिएट कर रहे हैं ना चार्ज को हम डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। क्लियर? सरफेस नंबर फाइव की बात करते हैं तो इंडक्शन की वजह से यहाँ पे टू क्यू है, तो इंडक्शन की वजह से यहाँ पर माइनस टू क्यू चार्ज है। आप खुद बता मेरे को, यहाँ माइनस टू क्यू है तो यहाँ पर कितना आएगा इस सरफेस पे, तो आप बोलोगे सर प्लस थ्री क्यू आएगा, क्योंकि दोनों का सम ये होना चाहिए। अब यहाँ पर थ्री क्यू है तो इंडक्शन की वजह से यहाँ कितना आएगा, माइनस का थ्री क्यू, कितना आएगा माइनस थ्री। अब देख लो आप, minus three Q plus two Q minus Q, देख कितना ही है। तो आपके पास में अगर ऐसी प्लेट्स आपको दे रखी हैं, क्योंकि आपको मैं बाद में बताएंगे जब इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे हम गॉस थ्योरम के एप्लीकेशंस, तो उसमें यहाँ पर क्वेश्चन आएंगे। उस टाइम पर यहाँ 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 या प्लेट्स के अंदर अगर थिक प्लेट आपके पास में है, ठीक है ना, थिक सीट है, तो उसके अंदर या इनके कहीं बीच में आपसे वो निकलवाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या निकलवाएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड। उस टाइम पर भी यूज होगे। तो उसके लिए आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज आना, चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज आना चाहिए। तो इस तरीके के प्रॉब्लम आप कर सकते हो, इस तरीके के प्रॉब्लम हम कर सकते हैं। चलो इस तरीके का क्वेश्चन एक और ले लेते हैं ताकि आपके अंदर एक क्लैरिटी आए, ठीक है ना। देखते हैं, देखते हैं बच्चों, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, ठीक है ना। जैसे मैं आपसे कहता हूं एक प्लेट ये है मेरे पास, ठीक है, और एक प्लेट ये है मेरे पास। कितनी प्लेट ले लो, दस ले लो, बीस ले लो, तीस ले लो, कितनी भी ले लो, आपकी मर्जी है। जैसे यहां पर एक प्लेट ये, एक प्लेट ये, पांच प्लेट ले लेता हूं। सरफेस कितने हो जाएंगे, सरफेस कितने हो जाएंगे, one two three four five six seven eight nine ten. Okay, मैंने कहा इसको चार्ज दे देते हैं, इसको मैंने चार्ज दिया टेन माइक्रोकूलम, इसको चार्ज दिया माइनस टू माइक्रोकूलम, और इसको कोई चार्ज नहीं दिया, कोई चार्ज नहीं दिया, इसको माइनस का थ्री माइक्रोकूलम और इसको चार्ज दे दिया वन माइक्रोकूलम। तो बताइए आफ्टर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज कितना कितना इन सरफेसेस पे चार्ज आ जाएगा, वो हमें कैलकुलेट करना है। यहाँ पर कर देंगे सर, इसमें क्या खास बात। मैंने आपको बताया था जो आउटर सरफेस है, मतलब सरफेस नंबर वन और सरफेस नंबर टेन की बात कर रहे हैं, तो इन पे चार्ज कितना आएगा, इक्वल आएगा। वो कैसे, जितना भी चार्ज आपको दिया है उसका सम कर लीजिए, टेन और इलेवन, इलेवन में से माइनस का फाइव सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो यह आया सिक्स कूलम। कितना आया, सिक्स। टेन माइनस टू एट बचा, एट में से फिर सेवन सब्ट्रैक्ट करो, ये फाइव बचा और एक वन हो जाए प्लस सिक्स, तो सिक्स का हाफ करो थ्री माइक्रोकूलम, तो इस सरफेस पर थ्री माइक्रोकूलम पॉजिटिव चार्ज आएगा और इस पर पर थ्री माइक्रोकूलम पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पर थ्री माइक्रोकूलम है तो आप समझ सकते हो यहाँ पर कितना आएगा हमारे पास में सेवन माइक्रोकूलम। ऐसा क्यों आया, क्योंकि टोटल चार्ज टेन माइक्रोकूलम, यहाँ पर टेन माइक्रोकूलम है तो by the method of induction आप निकाल सकते हो, कंडक्टर की है तो इक्वल और अपोजिट चार्ज यहाँ पर जनरेट होगा माइनस सेवन माइक्रोकूलम इस सरफेस नंबर तीन पर। नंबर सरफेस नंबर तीन पर ये आया, चार पर कितना आएगा, सम ये होना चाहिए माइनस टू, माइनस टू होना चाहिए, तो यहाँ पर प्लस का नाइन माइक्रोकूलम, सॉरी प्लस का चार्ज यहाँ पर फाइव माइक्रोकूलम आना चाहिए, क्योंकि दोनों का सम माइनस टू माइक्रोकूलम होना चाहिए। अब इंडक्शन की वजह से यहाँ फाइव है तो यहाँ पर माइनस का फाइव माइक्रोकूलम चार्ज आना चाहिए सरफेस नंबर फाइव पर, और सिक्स पर कितना आना चाहिए, प्लस का फाइव माइक्रोकूलम, क्यों, क्योंकि दोनों का सम जीरो होना चाहिए। यहां पर प्लस फाइव माइक्रोकूलम है तो इंडक्शन की वजह से इस सरफेस पर देखिए फाइव, तो इस पर माइनस का फाइव माइक्रोकूलम, यहां पर माइनस फाइव है तो यहां पर प्लस का टू माइक्रोकूलम आना चाहिए, क्यों, क्योंकि दोनों का सम कितना होना चाहिए, माइनस थ्री माइक्रोकूलम। यहां पर टू माइक्रोकूलम आया तो इंडक्शन की वजह से यहां माइनस का टू माइक्रोकूलम आना चाहिए। अब देखिए इन दोनों का सम करके वन माइक्रोकूलम आ रहा है। जो आपने सोचा है, जो आपने किया है, इसका मतलब वो बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है।
तो by the method of induction आप चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हो, चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट आप कर सकते हो, इसमें कोई खास बात नहीं है। हम चार्ज का क्या कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। क्लियर है बात? क्लियर है। तो हमने पता है कि चार्ज को प्रोड्यूस किया जा सकता है, हमारे पास मेथड होता है, बाय फ्रिक्शन मेथड होता है, ठीक है ना। हमें पता है कि आपके पास में अगर एक ग्लास रोड को एक सिल्क के साथ रब किया जाता है, ठीक है ना, तो glass rod positively charge gain कर ली जाती है और ग्लास सिल्क पे नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है। अब ड्राई हेयर के साथ में आप कोई प्लास्टिक कम को रब करोगे, ठीक है ना, कॉम पे, तो हमारे पास में वो भी चार्ज हो जाते हैं, ठीक है ना, पॉजिटिवली चार्ज, मतलब कोई दो इंसुलेटिंग बॉडी को रब करे आप तो चार्ज हो रहा है, तो एक पे पॉजिटिव चार्ज है, दूसरे पे नेगेटिव चार्ज आएगा, सिंपल सी बात है, due to transfer of electron, due to transfer of electron. Clear. तो बच्चों मैंने बाय इंडक्शन द मेथड को नेगेटिव चार्ज क्रिएट करके दिखाया, आप चार्ज को इस तरीके से भी प्रोड्यूस कर सकते हो। देखिए एक मिनट, ठीक है, कर दें साहब, ठीक है, नोट जरूर कर ले। कल की क्लास में हम पढ़ेंगे कूलॉम्ब्स लॉ। क्या पढ़ेंगे? कूलॉम्ब्स लॉ, ठीक है ना, कल की क्लास में हम पढ़ेंगे कूलॉम्ब्स लॉ। देखिए बात ध्यान से सुने आप। जैसे अब मैंने क्या किया कि फिर से वही एक कंडक्टिंग मेटालिक सफेयर ले लेते हैं और ये आपके पास में एक इंसुलेटिंग स्टैंड है, ये आपके पास में एक इंसुलेटिंग स्टैंड है और ये कोई आपके पास में एक कंडक्टिंग स्फीयर है, कंडक्टिंग स्फीयर, और इसके पास में हम क्या लेके गए, एक पॉजिटिवली चार्ज्ड रॉड लेके गए, पॉजिटिवली चार्ज रॉड लेके गए। तो हमने इसके पास नेगेटिव चार्ज क्रिएट कर लिया था। क्लियर। अब क्या करते हैं, सोचो, इसके बिल्कुल साथ में यहां पर इसके बिल्कुल कांटेक्ट में एक ऐसा ही कंडक्टिंग स्फीयर और ले लेते हैं, एक ऐसा ही कंडक्टिंग स्फीयर और ले लेते हैं, उसको भी इंसुलेटिंग स्टैंड पर ऐसे ही रख दिया जाता है। अब यहां पर एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड लेके गया मैं, पॉजिटिवली चार्ज रॉड लेके गया, तो होता क्या है कि दोनों कांटेक्ट में है तो एक ही बॉडी का काम कर रही है, इन दोनों को बॉडी के पास जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं सबको ये रॉड अट्रैक्ट करेगी, इसके भी इसके भी यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इस सरफेस पर आ जाएंगे और इकट्ठे हो जाएंगे। तो इसके फर्दर सरफेस पर, मतलब इस सरफेस पर कैसा चार्ज प्रोड्यूस हो जाएगा, पॉजिटिव। कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। ऐसा हो गया नेगेटिव, क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन इधर आगे मूव कर गए, तो इसके फर्दर सरफेस पर बॉडी, क्योंकि एक ही बॉडी की तरह बिहेव करेगी, इस सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट होगा। हमें पता है इसके पास मान लो क्यू चार्ज है, तो इसके पास जो मान लेता हूँ क्यू वन डैश और इसके पास जो क्यू टू डैश अगर चार्ज है वो कितना होगा, ठीक है ना, वो हमें कैलकुलेट कर लेंगे। तो फिर क्या करते हैं, रोड को और इन दोनों को सेपरेट कर देते हैं बच्चों, आप इसको और इसको सेपरेट कर देते हैं, सेपरेट करने से होगा क्या, रोड को भी रिमूव कर देते हैं, तो इसका जो ये नेगेटिव चार्ज था पूरे सरफेस पर सेपरेट हो जाएगा, चार्ज आया क्यू वन डैश, और इस पर जो पॉजिटिव चार्ज था वो फैल जाए। अब अर्थिंग करने की कोई जरूरत नहीं आपको, क्यू टू डैश। तो एक साथ ही हमने by the method of induction negative charge और पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर सकते हो, नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर सकते हो। अब इनके पास कितना चार्ज होगा हमारे पास में वो डिपेंड करता है इनका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पर, और डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है इसकी फील हम लेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, किसमें, सॉरी नेक्स्ट चैप्टर के नेक्स्ट क्लास में। क्लियर है? I hope कि आपको ये मेथड समझ में आया होगा, charging by induction and charging by charging by induction and charging by conduction. तो चार्जिंग बाय कंडक्शन के ऊपर सवाल कूलम्ब्स लॉ भी बना देता है, ठीक है ना, वो हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आपको इसमें सिर्फ कोई ज़्यादा कंसेप्चुअली कंसेप्चुअली प्रॉब्लम छोटी मोटी बन सकती है यहाँ से, बट कोई न्यूमेरिकल पोर्शन कोई खास ज़्यादा नहीं बनेगा। जो बन सकता था चार्ज के डिस्ट्रीब्यूशन पे बन सकता था, ठीक है ना। दो अनचार्ज बॉडी को एक चार्ज बॉडी से कनेक्ट करते हैं तो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, चार्ज के डिस्ट्रीब्यूशन पर चार्ज बन सकता है, बिल्कुल बेसिक सा वो आप कर सकते हो। क्लियर है? आशा करते हैं कि आज का आपका जो क्लास होगी अच्छी रही होगी, ठीक है ना। पढ़ते रहें ध्यान से। और मैं आपको बता देता हूँ कि आपकी इसकी ELECTROSTATICS पीडीएफ मैं आपके टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा और चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके, thank you बच्चों।